नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आयुर्वेद पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम swasthvichar में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, swasthvichar कार्यक्रम आयुर्वेद पर आधारित है और आयुर्वेद एक ऐसी प्राचीन चिकित्सा पद्धति है जिसमें हर एक रोग को जड़ से समाप्त करने का औजार मौजूद है। यानी औषधियों के माध्यम से, वनस्पतियों के माध्यम से, प्रकृति के माध्यम से हम अपने शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त रख सकते हैं। क्या है निरोगी रहने का मूल मंत्र, वो इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको समझाया जाता है। इसीलिए हम ये कार्यक्रम लेकर आते हैं ताकि आपके अंदर हम एक जागरूकता उत्पन्न कर सकें आपके स्वास्थ्य और आपकी सेहत के प्रति, क्योंकि जब आप सतर्क होंगे, सावधान होंगे, तभी आप अपने आप का, अपने आप अपना ख्याल रख पाएंगे। और इन सभी विषयों को हम तक पहुंचाते हैं, हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरु जी का स्वागत करते हैं, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। नमस्कार गुरु जी। दर्शकों, आयुर्वेद पर आधारित हमारा ये कार्यक्रम और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको जोड़ते हैं प्रकृति के तमाम उन संसाधनों से जिससे हम कुछ आशीर्वाद के तौर पर ले सकते हैं, कुछ औषधियों के तौर पर ले सकते हैं, जड़ी बूटियों के तौर पर हमें जो चीज़ें प्राप्त होती हैं। और हमें बहुत ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी होती है। जिन चीज़ों को हम अपने आसपास पाते हैं, जिन चीज़ों को हम अपने रसोई घर में पाते हैं या जो चीज़ें हमारे लिए सुगमता से उपलब्ध होती हैं, उन्हीं के माध्यम से हम अपना उपचार कैसे कर सकते हैं, वो सारी बातें आपको इस कार्यक्रम में बताई जाती हैं। इसीलिए ये कार्यक्रम आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप सभी से इसीलिए हम अनुरोध भी करते हैं, जब भी आप कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे आपको बताए जाए उनको आप लिख ज़रूर लें। आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं आज के इस नए विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम एक ऐसे रोग पर बात करने जा रहे हैं जिसके ऊपर कहावत है, दमा दम के साथ ही जाता है, उससे पहले नहीं जाता। यानी इसका सीधा-सीधा अर्थ है, किसी रोगी को यदि दमा हो जाए तो उसकी मृत्यु तो निश्चित है, लेकिन दमा ठीक हो पाना संभव नहीं, ऐसा डॉक्टर्स का मानना है। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, दमा किस तरीके का रोग है जो इतना घातक हो जाता है?
जो टीबी रोग होता है, इसका स्टार्टिंग रोग जो दमा ही है।
जी।
और दमा होने का मुख्य कारण है आपका गलत खान पान,
जी,
ठंडी चीज़ों का सेवन, बासी खाने का सेवन, मैदे की चीज़ों का सेवन, सेलन वाली जगह पे काम करने का,
जी।
ये दमा बड़ी तेज़ी से फैलता है।
जी।
दमे में फेफड़ों में और सांस की नाली में जैसे सर्दी में धुंध पड़ती है, सूर्य की किरणें ज़मीन पे नहीं आती, अंधेरा छा जाता है, ऐसे दमे के रोगी के सांस की नाली में और फेफड़ों में बलगम जम जाता है।
जी।
और जब बलगम ज़्यादा जम जाए और फेफड़े में ऑक्सीजन ले तो फिर वो ऐसे चलाता है दमे का मरीज जैसे ताज़ी ब्याई हुई भैंस का कटड़ा चलाता है।
जी।
और मुंह से सांस लेने की कोशिश करता है, मुंह से सांस आता नहीं। अब मेरे लिए तो हर एक रोग ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना, क्योंकि मैं नाड़ी वैद्य हूँ और मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। और मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने में किसी की बनी बनाई दवाइयाँ नहीं बेचता। और मैं नाड़ी परीक्षण में ना तो रोगी से पूछता हूँ कि आपको तकलीफ़ क्या है, ना उसका कागज़ पत्र देखता हूँ, ना उसकी कोई रिपोर्ट देखता हूँ। मेरा नियम है कि बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ। गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाता है। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। जैसे नाक में दवाई डाली जाती है और दवाई खाने की दी जाती है तो पहले दिन दमे के रोगी को 20 परसेंट आराम मिल जाता है। और दमे के रोगी की दवाई को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी मेहनत करनी है आपने। इस रोग को समाप्त करने के लिए सूखी हल्दी ले लें आप 250 ग्राम। इस हल्दी को आग जला के राख के अंदर 10 से 15 मिनट के लिए दबा दें। आग नहीं होनी चाहिए, सिर्फ राख गर्म होनी चाहिए। 15 मिनट बाद उसको कूट के पाउडर बना लें। जब पाउडर अच्छी तरह बन जाए तो 250 ग्राम में आपने 50 ग्राम आग का दूध मिलाना।
आग का दूध मिला करके फिर उसको जैसे ठंडाई को घोटते हैं, ऐसे डोरी डंडे से आपने इसको पीसना है। मिक्सी में नहीं पीसना, बस इतना ध्यान रखना।
जी।
जब ये बिल्कुल खुश्क हो जाए, उसमें आग के दूध को सारा हल्दी का पाउडर चूस ले तो इसको किसी भी शीशी में रख ले। इसमें से दो ग्राम हर चार घंटे बाद गर्म पानी से लेना है। उसका तरीका है कि दो ग्राम पाउडर मुंह में डाला, ऊपर से एक गिलास पंद्रह से अठारह डिग्री गर्म पानी पीना है, वो भी सिप सिप करके पीना, पीने में आधा घंटा लगाना। अब ये हल्दी और जो आग का दूध का असर है, ये पानी के साथ जाके जो सांस की नाली फेफड़ों के अंदर बलगम सूखा हुआ था उसको ऐसे पगलाएगा जैसे अग्नि के पास बर्फ पिघलती है। और जो नाक में दवाई डाली जाएगी, ये दवाई भी पहले गर्म पानी में रखनी, जब पिघल जाएगी, ये गाय के घी में बनाई गई दवाई, तो दवाई अंदर ऐसे जाएगी जैसे नाली में पानी जाता है।
जी।
और सांस की नाली को और फेफड़ों को ऐसे साफ करेगी जैसे चांदी के बर्तन को तेजाब से साफ करते हैं। और पहले ही दिन 20 से 25 परसेंट दमे के रोगी को आराम मिल जाता है। अब इसकी रोटी का थोड़ा सा भिन्नता है। इसकी रोटी केवल काले चना और प्याज। उसका तरीका है कि काले चने को पिसा लिया, जितनी भूख है आटा उतना लिया चने का, परंतु आटे को छानना नहीं है, छिलका साथ चाहिए। जितना आटा उतना ही उसमें प्याज बारीक काट के मिला लिया। और इसकी रोटी ऐसे बननी जैसे बाजरे की रोटी बनती है।
जी।
और ये आप चाहे मूंग मोठ की दाल से लें, चाहे गाय के दूध से लें, चाहे बकरी के दूध से लें, चाहे सोयाबीन के दूध से लें, डेयरी का दूध या आर्टिफिशियल दूध इसको नहीं चलना।
जी।
और इसको रोटी को मसल के खाना है और इसके बीच में दो गिलास गर्म पानी, लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पीना है। जब दो चार ग्राह खाना खा लिया, दो घुट पानी पी लिया, फिर दो चार ग्राह खाना खा लिया, फिर दो घुट पानी पी लिया। पानी पीने में, खाना खाने में यदि आप एक घंटे का समय लगा देते हैं तो आपका खाना ऐसे पचेगा जैसे रेते की ढेरी पे पानी डाल के रेता पूरा पानी को चूस लेता, बहन देता, ऐसे आपका खाना पचेगा। खाना पचेगा, लीवर की चिकनाहट उतरेगी, पैंक्री इंसुलिन बनाएगी। पैंक्री इंसुलिन बनाएगी तो पित्ते में तेजाब नहीं बढ़ेगा। पित्ते में तेजाब नहीं बढ़ेगा तो उसको पचा करके पित्ता गुर्दे को देगा, गुर्दा टट्टी पेशाब खून लग लग करेगा। जो खून दिल से होके फेफड़े को आएगा, उससे फेफड़े के अंदर का नज़ला ऐसे समाप्त होगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त कर दी। अब नाक में डालने की दवाइयाँ आपको चार से पाँच किस्म की लेनी पड़ेगी।
हम्म।
ये दवाई नाक में डालने से जो आपके नाक का मांस फूला हुआ था उसको काटेगी, जिसको डॉक्टर कहते हैं हड्डी बढ़ गई। और जो आपको अच्छे बुरे की खुशबू नहीं आती थी वो भी इसी से आएगी। और जो नाक के अंदर आपका जितना भी इन्फेक्शन था उसको काट देगी। नाक से सांस जाना शुरू हो गया, फेफड़े में पहुंच गया, सांस की नाली साफ हो गई, आपका रोग समाप्त हो गया।
जी।
दमे का रोगी का इलाज डेढ़ महीने से फालतू नहीं होता जो ईमानदारी से दवाई खाता है। इसमें काला नमक, काली मिर्च, जीरा, अजवाइन, दालचीनी, सौंठ, ये चीज़ें कूट के पीस के पाउडर बना के रख लेते हैं। जो भी आप साग सब्जी जो भी रोटी के साथ खाएं उसमें चाय वाला एक चम्मच उसमें मिलाना पड़ता है।
जी।
और जब इस रोटी को खाते हैं तो अंदर के कीटाणु इससे ऐसे नष्ट होते हैं जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। मेरे पास हर महीने पचास से साठ मरीज दमे के आते हैं। किसी का उपचार डेढ़ महीना, किसी का दो महीने होता है, जो ज़्यादा लापरवाह उसका तीन महीने होता है। जैसे रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद हो जाती हैं। और टीवी के माध्यम से आपने ऐसे कईयों के इंटरव्यू सुने होंगे जिनके डॉक्टर ने ऑपरेशन करके फेफड़े भी काट दिए। और एक तो प्रीतमपुरा से है रोगी, इसका राजीव गांधी में बायां फेफड़ा पूरा काट दिया था, दायां आधा था। उससे एक घंटे में दो लीटर की पानी की बोतल भरती जब मेरे पास आया था। परंतु दवाई देने के आठ दिन बाद वो बोतल बिल्कुल ख़त्म हो गई, नॉर्मल सांस आना शुरू हो गया। आज वो निकल पार्ट्स की फैक्ट्री भी चला रहा है और गाड़ी भी चला रहा है आधे फेफड़े के ऊपर। तो दवाइयों का असर है। मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। दवाइयाँ बनाने की फार्मेसी मेरी अपनी है, ये दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपने एलोपैथिक दवाई कोई ओवरडोज खा ली तो उसका भी साइड इफ़ेक्ट है, यदि कम मात्रा में खाए तो उसका लाभ नहीं होता, क्योंकि ये एलोपैथिक दवाइयाँ केवल शरीर को सुन्न करने के लिए, जहाँ तकलीफ हो उस अंग को सुन्न करती हैं। सुन्न करने का टाइम है दो घंटे, चार घंटे, छः घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा आठ घंटे। आठ घंटे बाद आपको दवाई देनी पड़ेगी। परंतु swasthvichar में तीन टाइम दवाई दी जाती है, सुबह खाली पेट, दोपहर को खाना खाने के बाद और रात को खाना खाने के बाद। तो खाने के अंदर जो भी अंदर किसी किस्म के कीटाणु बनते हैं रोग के, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के जब पानी के साथ खाने के साथ ले रहे हैं, वो कीटाणु वहीं नष्ट हो जाते हैं।
जी।
और जब इस दवाई को लेते हैं और नाक में आँख में दवाई डालते हैं तो आपका बीसों साल पुराना रोग भी महीने डेढ़ महीने में समाप्त हो जाता है।
बिल्कुल।
मेरा नाम रामनिवास यादव है और मैं ज़िला मैनपुरी से आया हूँ और मेरी प्रॉब्लम हार्ट अटैक की थी। दस कदम भी रास्ता चलते थे तो सीने में इतना तेज़ दर्द होता था कि हमको दस कदम रास्ता नहीं चल पाते थे और डॉक्टर, हर डॉक्टर ने हर जांच करवाई, उसमें हार्ट अटैक बताया। मैंने टीवी माध्यम से बाबा जी का प्रोग्राम देखा और यहाँ पर आए। बाबा जी ने कहा बेटा कुछ नहीं होगा, आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाओगे, दो तीन महीने दवाई खाना। बाबा जी ने दो तीन महीने बाद बंद कर दी, मतलब हम आते रहे और अपनी नब्ज परीक्षण कराते रहे, खाते रहे अपनी दवाई। फिर बाबा जी ने कहा कि अब बिल्कुल अब बंद कर दो और आज हम पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ।
मेरा नाम संजीव सोमानी है। मैं कृष्णा नगर दिल्ली से आया हूँ। मैंने टीवी के माध्यम से बाबा जी के पास आया हूँ। मेरे को शुगर की प्रॉब्लम है, पंद्रह सोलह साल से थी, लेकिन मेन मैं बाबा जी के पास आया था, मेरे नलों की तरफ से और पेट के नीचे की तरफ पूरा पेन रहता था। और मैंने दो साल पहले जब टेस्टिंग कराई थी, मेरे को हार्ट की प्रॉब्लम उसमें आई थी और किडनी में इन्फेक्शन आया था। तो बाबा जी के पास आके मैंने दवाई ली, मैंने सिर्फ नलों के लिए दवाई लेने आया था बाबा जी के पास, लेकिन बाबा जी ने हर चीज़ की मेरे को दवाई दी है, जिससे मैं पचास यूनिट इंसुलिन लेता था और मेरी इंसुलिन बिल्कुल बंद हो गई है। पंद्रह दिन से मैंने कोई शुगर की दवाई नहीं ली है। और इस टाइम भी मेरी शुगर जो खाली पेट सेवेंटी फोर आई है। और जो मेरे नलों में दर्द था, चार दिन से मेरे को बिल्कुल भी दर्द नहीं है। दस दिन दवाई खाने के बाद मेरे को दर्द बिल्कुल ख़त्म हो गया था।
फिलहाल आगे बढ़ रहे हैं हम कार्यक्रम में और बहुत सारे दर्शक हमारे साथ लाइन पर हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो
जी सुन लिया जी, मैं ये कह रही थी आपको कि
जी, सबसे पहले आप अपना नाम बताइए, क्या नाम है आपका,
नाम बबली है।
कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
जिला सहारनपुर देवबंद।
सहारनपुर से। जी गुरुजी आपको सुन रहे हैं, पूछिए क्या सवाल है आपका?
यही सवाल है जी कि मैं बहुत परेशान, मेरा ये दर्द दो तीन महीने से दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा, ये कान के ऊपर साइड से और गर्दन के पीछे ये गर्दन पे जाके दर्द होता है।
कान के पीछे, गर्दन के पीछे की तरफ से एक लाइन में इनको दर्द शुरू हो चुका है।
देखिए बेटा, जब नज़ला किसी नस के अंदर रुक जाए तो इसका उपचार आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस, आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी, नेचुरल में बिल्कुल नहीं है। परंतु मेरा एकमात्र आश्रम ऐसा है कि यहाँ पे रोग ऐसे समाप्त होता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को मार्च इसकी तिल्ली जला के समाप्त करती है। यदि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आती है और जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसती है। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराती, दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगी। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाइयाँ आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं, मालिश करते हैं, तो जो आप गर्दन में दर्द बता रहे हैं, जिस दिन आएगी उसी दिन आपको बीस से पच्चीस परसेंट का आराम मिल जाएगा। पंद्रह दिन में आपको साठ से सत्तर परसेंट का आराम मिलेगा। एक महीने में आपका दर्द समाप्त हो जाएगा। परंतु यहाँ जिस दिन आना है उस दिन एक औरत साथ लानी जो आपकी मालिश करेगी।
और कमीज सलवार पहन के आना, सलवार नाड़े वाली खुली मूरी की पहननी, कहीं नाड़े की जगह पे आपने प्लास्टिक डाल रखा है तो भी आपका नाड़ी परीक्षण नहीं होगा।
बिल्कुल, तो आपकी जो ये समस्या है, जो परेशानी है, ये बिल्कुल ठीक होगी, लेकिन इसके लिए आपको swasthvichar आश्रम आने की सलाह दी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच में नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। और दर्शकों, यदि आप इस कार्यक्रम से अभी जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल भी देर ना करें, फ़ोन उठाएं, हमें कॉल करें, या आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए अपना संदेश भी भेज सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेज में लिखना है अपना नाम, उम्र, कहाँ से बात कर रहे हैं और पूरा सवाल हमें लिखकर भेजें ताकि आपका सवाल लिया जा सके इस कार्यक्रम में और आपको मार्गदर्शन प्राप्त भी हो सके। आगे बढ़ते हैं, कुछ दर्शक हमारे साथ लाइन पर पहले से जुड़े हुए हैं, हम पहले उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
नमस्कार जी।
क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा शुभ नाम लक्ष्मी देवी है।
जी, अपना सवाल पूछे लक्ष्मी जी, गुरुजी सुन रहे हैं आपको, बताइए।
हाँ जी, ਮੈਂ ਮੈंने ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਨਾ ਬੀਪੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਨੱਕ ਰਾਹੀਂ ਖੂਨ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ।
जी, बीपी काफ़ी इनका हाई रहता है।
देखिए, बीपी हाई होने का मुख्य कारण होता है कि आपकी पाचन शक्ति पूरा काम नहीं करती, पैंक्री पूरी इंसुलिन नहीं बनाती और पेट में जाके ना भी आपकी अपनी जगह पे नहीं है, पेट साफ नहीं होता। जब गैस बढ़ के लीवर की नसों के अंदर खून को जमाती है तो बीपी बड़ी तेज़ी से बढ़ता है। इसका उपचार टीवी के माध्यम से ना तो मैं दवाइयाँ बेचता हूँ ना मैं उपचार करता हूँ। यदि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएँ, जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसती रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाइयाँ आप नियम से लेगी, परहेज करेगी तो जिस दिन आश्रम में आएगी उसी दिन आपको बीस से पच्चीस परसेंट आराम जरूर मिलेगा। महीने डेढ़ महीने में रोग समाप्त होगा, दवाइयाँ बंद हो जाएंगी।
बिल्कुल, तो आपका जो ये रोग है, जो ये समस्या है, ये बिल्कुल ठीक होगी, लेकिन इसके लिए आपको swasthvichar आश्रम आने की सलाह दी गई है, क्योंकि जब आप swasthvichar आश्रम आएंगे तो आपको औषधियाँ दी जाएंगी जिसकी वजह से आप अपने रोग को जड़ से दूर कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, रोगी के लिए कुछ विशेष नियम है जिसका पालन करना है, तभी नाड़ी परीक्षण होगा, यानी नब्ज चेक की जाएगी। महिलाएं हैं रोगी तो सलवार सूट पहन कर आएँ, निर्धारित है। आने से पहले 12 घंटे आपका पेट खाली होना चाहिए। ऐसे ही तमाम छोटी-छोटी जानकारी जो है उनको आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके जान सकते हैं। सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच में आप कॉल करें। आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में।
गुरुजी, दर्शकों ने हमें मैसेजेस भेजे हुए हैं, हम एक मैसेज और ले लेते हैं। दीपक मेहता जी हैं और जिन्होंने अपना सवाल भेजा है, कहते हैं कार्यक्रम देख रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। ये अपने लिए एक सवाल पूछ रहे हैं कि गुरुजी दमा तो आपने बताया कि ठीक हो जाता है, लेकिन इनको दमा 22 साल पुराना है, तो क्या ये 22 साल पुराना दमा भी ठीक हो सकता है, तो किस तरीके से?
देखिए, दमा बाईस साल की बात नहीं है आपका, चाहे साठ साल पुराना भी है। जो मैंने दवाइयाँ बनाई हैं इनमें महीने डेढ़ महीने से फालतू टाइम नहीं लगता। और जिस दिन आप आश्रम में आएंगे उसी दिन आपको कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट आराम तो ज़रूर मिलेगा। क्योंकि मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ, मैं केमिकल नहीं बेचता, मैं मरे हुए जानवरों की हड्डियों का चूरा नहीं बेचता, मैं कोबरे सांप का जहर नहीं बेचता, मैं जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ। आज मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। और मेरी अपनी फार्मेसी है दवाइयाँ बनाने की। जो भी दवाई मुझे चाहिए वो मैं अपनी फार्मेसी में बनाता हूँ। दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
बिल्कुल। और दर्शकों, हमारे इन कार्यक्रमों में समय-समय पर जो नुस्खे, <clears throat> जो उपचार आपको बताए जाते हैं, उनको आप अपने सरल सुविधाजनक समय पर पढ़ना चाहते हैं तो आप swasthvichar पुस्तकों के जरिए भी पढ़ सकते हैं। इन पुस्तकों को रोज़ाना 10 से 15 मिनट भी आप पढ़ते हैं तो अधिकांश रोगों को आप घर बैठे दूर कर सकते हैं। पुस्तकें आप मंगवा सकते हैं हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके। फिलहाल कार्यक्रम में वक्त इशारा कर रहा है विराम देने का। गुरुजी, आपने अपना कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।